PM Modi ने शिवराज सिंह चौहान को सौंपी बड़ी जिम्मेदारी, विपक्ष में मची खलबली। अब Modi सरकार की योजनाओं पर पैनी नजर रखेंगे शिवराज सिंह चौहान। PM Modi ने शिवराज की अध्यक्षता में किया मॉनिटरिंग ग्रुप का गठन। Modi सरकार में कृषि मंत्री और BJP के दिग्गज नेता शिवराज सिंह चौहान का कद अब बढ़ चुका है। जी हां, ये बड़ी खबर है कि PM Modi ने शिवराज सिंह चौहान को बड़ी जिम्मेदारी सौंप दी है, या यूं कह सकते हैं कि कृषि मंत्री तो शिवराज सिंह चौहान है ही, लेकिन अब उनकी जिम्मेदारी और ज्यादा बढ़ गई है। दरअसल अब शिवराज सिंह चौहान Modi सरकार के सभी बड़े प्रोजेक्ट्स की मॉनिटरिंग करेंगे, उनकी निगरानी करेंगे। और खबर यह है कि PM Modi ने शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में एक मॉनिटरिंग ग्रुप का गठन भी कर दिया है। यानी Modi सरकार की जितनी भी योजनाएं चल रही हैं या जो भी योजनाएं सरकार लेकर आ रही है, अब उन पर नजर रखेंगे शिवराज सिंह चौहान, जो कि मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं और मौजूदा वक्त में वो केंद्रीय कृषि मंत्री हैं। तो ऐसे में अब उनका कद और ज्यादा बढ़ गया है। कह सकते हैं कि दिवाली से पहले शिवराज सिंह चौहान को यह बड़ा तोहफा प्रधानमंत्री Narendra Modi ने दिया है और जाहिर तौर पर यह खबर विपक्ष में खलबली मचाने वाली है, क्योंकि यहां पर योजनाओं को लेकर तमाम सवाल विपक्ष हमेशा से उठाता रहा है, लेकिन अब वो तमाम योजनाएं जो Modi सरकार में 2014 के बाद से चल रही हैं और जो योजनाएं सरकार लेकर आने वाली है, उन तमाम योजनाओं पर पैनी नजर जो है शिवराज सिंह चौहान रखेंगे और बाकायदा इसकी पूरी जानकारी वो पल पल की प्रधानमंत्री Narendra Modi को देंगे कि आखिर पोर्टल पर क्या कुछ चल रहा है, किस तरीके से योजनाओं पर काम हो रहा है, किस तरीके से जो है योजनाओं का रिस्पांस मिल रहा है, ये तमाम चीजें जिसकी जानकारी प्रधानमंत्री कार्यालय में शिवराज सिंह चौहान के जरिए अब प्रधानमंत्री को सौंपी जाएगी। तो कह सकते हैं कि PM Modi जो अब तक कहीं ना कहीं योजनाओं पर निगरानी रखते थे, अब वो जिम्मेदारी सीधे सीधे शिवराज सिंह चौहान पर आ चुकी है और ये बड़ी जिम्मेदारी उन्हें सौंपी गई है। एक नई जिम्मेदारी है, कैसे वो इस जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे ये भी आने वाले वक्त में देखना होगा। लेकिन नई जिम्मेदारी के मुताबिक शिवराज सिंह चौहान को Modi सरकार में ये नई और जारी योजनाओं की समीक्षा करने का पूरा अधिकार मिल गया है।
किसी भी विभाग की वो योजना हो वो उसकी समीक्षा करेंगे। और प्रधानमंत्री Modi ने एक नई टीम गठित कर ली है और इसकी कमान उन्होंने मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और मौजूदा कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान को सौंप दी है। और लगातार जिस तरीके की प्रतिक्रिया इस खबर पर निकलकर सामने आ रही है कि किस तरीके से शिवराज सिंह चौहान पर एक बार फिर से PM Modi ने भरोसा जताया है और किस तरीके से विपक्ष ने हर संभव कोशिश की कि PM Modi और शिवराज सिंह चौहान के बीच में दरार पैदा की जाए, लेकिन कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव के बाद जब लोकसभा का चुनाव हुआ और वहां पर जिस तरीके से कृषि मंत्री जैसा जो मंत्रालय का जिम्मा था वो शिवराज सिंह चौहान को सौंपा गया, इसके बाद PM Modi से शिवराज सिंह चौहान की मुलाकात हो या फिर अब इस तरीके से ये नई जिम्मेदारी सौंपना हो, वो भी ऐसी जिम्मेदारी जाहिर तौर पर जिसका महत्व काफी ज्यादा है कि सरकार में जो भी योजनाएं चल रही हैं, चाहे वो योजना किसी भी विभाग से जुड़ी हुई हो, उसकी मॉनिटरिंग जो है वो शिवराज सिंह चौहान करेंगे। बाकायदा एक टीम गठित की गई है PM Modi के जरिए और उस टीम की अध्यक्षता जो है वो शिवराज सिंह चौहान करेंगे और उसकी पूरी जानकारी यानी शिवराज सिंह चौहान की अगुवाई में जो ये कमेटी गठित की गई है, हर महीने समीक्षा बैठक वो करेगी और इसमें जारी सभी योजनाओं की रफ्तार बढ़ाने को लेकर चर्चा की जाएगी। यानी किस तरीके से योजनाओं पर काम हो रहा है, किस तरीके से सरकार की योजनाओं को बढ़ाने के लिए तेजी लाई जाए, जनता तक उनका लाभ पहुंचे और ये तमाम चीजें कहीं ना कहीं इस समीक्षा बैठक में जिसकी निगरानी होगी, जिस पर बातचीत होगी। और PM Modi ने शिवराज सिंह चौहान को जारी सभी प्रोजेक्ट्स की प्रगति देखने की जिम्मेदारी सौंपी है। 2014 के बाद एनडीए सरकार में जो भी प्रोजेक्ट्स यानी जो भी योजनाएं घोषित की गई हैं या जो योजनाएं आने वाले वक्त में घोषित की जानी हैं, उन सब की समीक्षा अब कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान करेंगे। इसको लेकर वो जाहिर तौर पर तमाम अधिकारियों को निर्देश भी दे सकते हैं, ये भी उनके पास साफ तौर पर अधिकार है। जिस समिति की निगरानी अगुवाई शिवराज सिंह चौहान करेंगे उसमें कई बड़े अधिकारी शामिल हैं, ये भी खबर सामने आई है। इसकी मीटिंग हर महीने प्रधानमंत्री कार्यालय में ही होगी। अधिकारियों से मीटिंग करने के बाद शिवराज सिंह चौहान PM Modi को पोर्टल पर जो सारी योजनाएं हैं, आ, सारी जो परियोजनाएं हैं और बजट की घोषणाएं हैं, उनकी समीक्षा जो है वो करेंगे। PM Modi के साथ उनकी बाकायदा इसको लेकर बातचीत होगी कि किस तरीके से सरकार की योजनाएं चल रही हैं, किस तरीके से सरकार की परियोजनाओं पर काम हो रहा है और साथ ही बजट में स्पेशली जो घोषणाएं की गई हैं उसकी भी समीक्षा यहां पर होगी। यानी बजट जब पेश होता है तमाम घोषणाएं उसमें की जाती हैं, लेकिन वो जमीनी तौर पर कितनी सफल हो रही हैं, क्या उसका लाभ जनता तक पहुंच रहा है, क्या जनता जो है योजनाओं से संतुष्ट है, आ, क्या आ, किस तरीके का रिस्पॉन्स जनता का मिल रहा है, ये तमाम चीजें होंगी जो कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण होंगी। और अगर किसी भी प्रोजेक्ट में देरी हो रही होगी तो इस संबंध में भी वो विभाग के जुड़े जो तमाम सचिव हैं उनसे जाहिर तौर पर संपर्क कर पाएंगे। ये अधिकार पूरी तरीके से शिवराज सिंह चौहान के पास रहेगा। तो कुल मिलाकर खबर यह है कि शिवराज सिंह चौहान जिस तरीके से अभी तक कृषि मंत्रालय का जिम्मा उनके पास था, लेकिन उसके बाद ये एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक बड़ी जिम्मेदारी जो है उन्हें सौंपी गई है, क्योंकि अभी तक ये जिम्मेदारी खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi ही निभा रहे थे। वो खुद योजनाओं की समीक्षा करते थे, वो खुद परियोजनाओं की समीक्षा करते थे, वो तमाम जो मंत्रालय के मंत्री हैं उनके साथ, अधिकारियों के साथ मीटिंग करते थे। लेकिन अब ये एक अलग टीम गठित की गई है और इसका जिम्मा सौंपा गया है शिवराज सिंह चौहान को। और खबर यह है कि 18 अक्टूबर को प्रधानमंत्री कार्यालय में इस कमेटी की पहली बैठक भी हो चुकी है, यानी फर्स्ट मीटिंग इसकी हो चुकी है। इसमें सरकार के सभी सचिव शामिल हुए हैं और PM Modi कई सरकारी योजनाओं के लागू होने में हो रही देरी को लेकर भी काफी चिंतित इस मीटिंग में नजर आए हैं। PM Modi इसको लेकर अधिकारियों को निर्देश भी दे चुके हैं, ये भी जानकारी निकलकर सामने आई है। तो यही वजह है कि 2014 के बाद जिस तरीके से बैक टू बैक लगातार एनडीए की सरकार बन रही है, तो ऐसे में सरकार की जिम्मेदारी जाहिर तौर पर बढ़ जाती है, प्रधानमंत्री Narendra Modi की जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि वो दरअसल जनता जिस तरीके से उन पर भरोसा जता रही है, तमाम योजनाओं का लाभ जिस तरीके से जनता को मिल रहा है, चुनावों में भी बार बार कहीं ना कहीं जनता के जरिए उन योजनाओं का जिक्र किया गया है, चाहे वो फिर हर महीने राशन देने की व्यवस्था हो, फिर चाहे वो आयुष्मान कार्ड उन तक पहुंचाने की व्यवस्था हो या अन्य जो योजनाएं सरकार की चल रही हैं, उज्ज्वला योजना से लेकर कई सारी ऐसी योजनाएं थी जिसका भरपूर फायदा जो है वो कहीं ना कहीं यहां पर Modi सरकार को मिला है। और यही वजह मानी भी जा रही थी कि सरकार की योजनाएं ऐसी हैं कि जनता उन्हें बार बार वोट देने पर मजबूर हो रही है। तो ऐसे में उन योजनाओं में, उन परियोजनाओं में या उस बजट की घोषणाओं में कोई भी देरी हो पूरा होने में, कोई भी कमी हो, ये प्रधानमंत्री नहीं चाहते हैं। और शायद यही वजह है कि इस तरीके से एक नई जो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि ये कमेटी का गठन कर दिया गया है, जिसकी अध्यक्षता अब शिवराज सिंह चौहान को सौंपी गई है। फिर आ, सवाल वही है कि शिवराज सिंह चौहान किस तरीके से प्रधानमंत्री के भरोसे पर खरा उतरेंगे, किस तरीके से जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे, ये जाहिर तौर पर आने वाले वक्त में देखना होगा। फिलहाल आपकी इस खबर को लेकर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।